Baba Bagheshwar पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री के चमत्कार के बारे में तो सबने सुन रखा है और ये भी सभी जानते हैं कि बाबा पर्ची निकालकर हर किसी के अतीत में झांक लेते हैं और कई बार तो वो आने वाले वक्त की भविष्यवाणी भी कर दिया करते हैं। लेकिन बालासोर ट्रेन एक्सीडेंट के बारे में धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री ने जो दावा किया उसके बाद सोशल मीडिया पर वो जमकर ट्रोल हो रहे हैं। क्यों, जरा आप भी समझ लीजिए।
बालासोर ट्रेन हादसे की ये तस्वीरें हर किसी को बेचैन कर देती हैं। इसके पहले कि किसी को कुछ समझ में आता, बालासोर की पटरी के दोनों तरफ लाशें ही लाशें बिखर गई थी। किसी के हाथ कटे हुए, किसी के पैर, किसी का सिर तो किसी का धड़। एकाएक ऐसा मातम मच गया कि जिसके सामने जिंदगी का कोई मतलब ही नहीं बचा था। इस हादसे के बाद हर कोई दुखी है। इन तस्वीरों को देखते ही मुंह से बस एक ही बात निकलती है, काश ऐसा ना होता, किसी तरह यह हादसा टल जाता। लेकिन तभी सामने आ गया Baba Bagheshwar का नाम और उनका धाम।
पता होना अलग है, टालना बहुत अलग है।
क्या Baba Bagheshwar को मिल गया था एक्सीडेंट का सिग्नल? क्या पंडित धीरेन्द्र शास्त्री को पता था हादसा होने वाला है? क्या बागेश्वर बाबा ने छुपाया था ओडिशा में होगा ट्रेन हादसा? तो क्या टल सकता था बालासोर ट्रेन हादसा अगर बाबा चाहते? ट्रेन हादसा होने से पहले Baba Bagheshwar ने क्यों नहीं बताया? बालासोर ट्रेन हादसे की खबरों के बीच एक बार फिर से बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर धीरेन्द्र शास्त्री और उनकी तथाकथित पर्ची पर ताबड़तोड़ सवाल दगने शुरू हो गए हैं। इससे पहले हम Baba Bagheshwar के दावे को लेकर आगे बढ़ें, पहले सुन तो लीजिए बाबा धीरेन्द्र शास्त्री ने आखिर कहा क्या है।
बड़ी विचित्र घटना घटी है। हम भगवान बालाजी के चरणों में प्रार्थना करते हैं कि पहली बात तो राष्ट्र में ऐसा कभी कुछ हो ना, सबका मंगल होवे।
सोशल मीडिया पर बाबा पर तंज कसने वाले लोगों का तांता लगा हुआ है। ट्रोलर्स ताबड़तोड़ सवाल पूछ रहे हैं कि जब बाबा में भविष्य देखने की शक्ति है तो उन्होंने बालासोर ट्रेन हादसे को क्यों नहीं टाला, या पहले से हादसे की जानकारी क्यों नहीं दी ताकि हादसा टाला जाए। इसी तरह से लोग कई तरह के सवाल धीरेंद्र शास्त्री से पूछ रहे हैं।
को पहले से ऐसी घटनाओं का अंदेशा होता है जिसको रोका जाए, ऐसी घटना ट्रेन हादसे ऐसे।
जी, प्रायः राष्ट्र हितैषी विश्व हितैषी संकेतों का अनुभव होता है।
सवालों से तरबतर बाबा ने कुछ इस अंदाज में अपने हिस्से की सफाई पेश की।
पता होना अलग है, टालना बहुत अलग है।
धीरेंद्र शास्त्री ने सवालों का मुंह बंद करने के लिए जो कहा उसका अंदाज भी सुन लीजिए। किसी हादसे के बारे में जानना और टालना दोनों अलग अलग बातें हैं।
भगवान कृष्ण को भी पता था कि महाभारत होगा, पर टाल नहीं पाए।
बागेश्वर बाबा ने हादसे पर दुख भी जताया और संवेदना भी जाहिर की। अब लोग ये समझने की कोशिश कर रहे हैं कि क्या वाकई सिग्नल की ही तरह पंडित धीरेंद्र शास्त्री का दिव्य ज्ञान फेल हो गया, या फिर दाएं बाएं की बात करके बाबा इस सवाल से बचकर निकल जाना चाहते हैं। aaj tak ब्यूरो।